पांच जुलाई को संसद में पेश होने वाले बजट में क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कुछ खास करने जा रहे हैं। इस बजट पर आखिर पूरे देश की निगाहें क्यों हैं। माना जा रहा है कि इसी बजट में ऐसे फैसले लिए जाएंगे जिससे देश की अर्थवेवस्था को 5 ट्रिलियन एकॉनोमी में ले जाया जा सके। तो चलिए देखते हैं आखिर क्यों बजट 2019 इतना खास है। पहले पांच साल लोगों की जरूरत को पूरा करने के लिए थे और अब ये पांच साल जनता की एस्पिरेशन यानि आख कांगशाओं को पूरा करने के लिए होंगे। भारत को फाइब ट्रिलियन एकॉनोमी में ले जाने के लिए इस बजट में क्रशी, निर्माण और निर्यास क्षेत्र पर खास जोर दिया जाएगा जिससे देश की ग्रामीर अर्थ्विवस्था भी ठीक हो और विदेशी निवेश भी आए। अपने शुरुआती फैसलों में सरकार, किसान, प्यापारी और युवाओं को फाइदा पहुचाने वाले कई बड़े फैसले पहले ही ले चुकी है। इस बजट में सरकार ऐसे फैसले करेंगी, जिससे खेती के पुराने तौर तरीकों को छोड़ कर आधुनिक सिस्टम अपनाए जा सके। प्रधान मंत्री मोधी खुद इस बजट में अपना इंपूर दे रहे हैं। ग्रामीर वाक्रशी धाचागत व्यवस्था पर 25 लाख करोण खर्च करने के लक्ष की ओर ये बजट मोधी सरकार की पहल होगा। सरकार ऐसे फैसले लेगी जिससे देश में कारोबार का अनुकूल माहौल बने और विदेशी निवेशक आकरशित हों ताकि जल से जल भारत को 5 ट्रिलियन एकॉनोमी में ले जाने का सपना साकार हो पाए। झाल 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 झाल